नमस्कार, मैं हूँ दीक्षा और स्वागत है आपका MP News के इस खास कार्यक्रम में, जहाँ आज हम बात करेंगे indore के देवी अहिल्या विश्वविद्यालय में आयोजित दीक्षांत समारोह की, जहाँ पे बहुत से गणमान्य अतिथियों ने शिरकत की, जिसमें हमारे राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, यूजीसी के chairman professor doctor DP Singh व कैबिनेट मंत्री जीतू पटवारी जैसी बड़ी हस्तियाँ शामिल थी। हम जुड़ रहे हैं हमारे संवाददाता से indore से युवराज सिंह से। युवराज, मैं आपसे जानना चाहूंगी, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने इस समारोह के मौके पर कौन से मुख्य बिंदुओं पर चर्चा की?
जी हाँ दीक्षा, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज देवी अहिल्या विश्वविद्यालय में दीक्षांत समारोह आयोजित किया गया और इस दीक्षांत समारोह में मेधावी छात्र छात्राओं को पारंपरिक अंदाज में पुरस्कार प्रदान किए गए और इस अवसर पर कई गणमान्य अतिथि मौजूद थे। राज्यपाल आनंदीबेन पटेल भी मौजूद थी इस अवसर पर। वहीं यूजीसी के चेयरमैन प्रोफेसर डीपी सिंह भी मौजूद थे। वहीं उच्च शिक्षा मंत्री जीतू पटवारी ने भी इस कार्यक्रम में शिरकत की है। वहीं मैं आपको बताना चाहता हूं कि राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने अपने उद्बोधन में ये कहा है कि DAVV को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ले जाया जाएगा और वहीं ऐसे कई छात्राओं को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी मौका दिया जाएगा खेल में, जो कि काफ़ी प्रतिभा प्रतिभावान है। वहीं उन्होंने कहा है कि DAV DAVV में ऑनलाइन बारकोड सिस्टम शुरू किया जाएगा। वहीं पहले कई बार ऐसा हुआ करता था कि कई छात्र छात्राएँ परेशान हुआ करते थे लेट परीक्षा परिणामों को लेकर, और इस मुद्दे पर भी राज्यपाल ने कहा है कि DAVV को सुधार करना चाहिए ताकि सही समय पर परीक्षा परिणाम आए और सही समय पर परीक्षा दे छात्र छात्राएँ। वहीं उन्होंने ये भी कहा है कि DAVV को कई टेक्निकल कोर्सेज करवाए जाएँगे, जिसके चलते कई छात्र छात्राएँ लाभान्वित होंगी।
बिल्कुल युवराज, जिस भी मुख्य बिंदु पर राज्यपाल आनंदी आनंदीबेन पटेल ने चर्चा की है, मुझे लगता है निश्चित तौर पर वो छात्र छात्राओं के लिए बहुत ही प्रेरणा स्रोत की तरह साबित होंगे, क्योंकि हम देख सकते हैं दर्शकों, आप सभी को पता है अब तक जो छात्र छात्राएं हैं DAVV के रिजल्ट को लेकर परेशान होते हुए हमने बहुत सारे आंदोलन देखे हैं, बहुत सारी स्ट्राइक्स देखी है, तो ये एक बड़ा स्टेप रहेगा उनकी तरफ। युवराज, मैं आपसे एक और सवाल पूछना चाहूँगी। डॉक्टर डीपी सिंह वहाँ पे मुख्य अतिथि के तौर पर मौजूद थे, उन्होंने रोजगार को लेकर कुछ नए रास्ते, कुछ नए चिन्ह दिए हैं, उसके बारे में आप थोड़ा सा हमें विस्तार से बताएँ।
जी हाँ दीक्षा, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यूजीसी के चेयरमैन डीपी सिंह ने ये कहा है कि अब विश्वविद्यालयों को ऐसे कोर्सेज स्टार्ट करना चाहिए जिसके चलते रोजगार में छात्राओं को और छात्रों को मदद मिले, ताकि आजकल टेक्निकल कोर्सेज में काफ़ी जॉब्स के ऑप्शंस हैं। और उन्होंने ये भी कहा है कि अब DAVV को ऐसा करना चाहिए कि टेक्निकल कोर्सेज शुरू करने चाहिए जिसके चलते विद्यार्थियों को रोजगार में लाभ मिले। वहीं उन्होंने ये भी कहा है कि विदेशी छात्रों के लिए भी अब प्रवेश द्वार खोलने चाहिए। वहीं इस अवसर पर उच्च शिक्षा मंत्री जीतू पटवारी ने DAVV का शाब्दिक अर्थ भी निकाला है। उन्होंने कहा है कि डी डायनेमिक से स्टैंड करता है, वहीं ए अकाउंटेबिलिटी, वी विजन और वी विक्ट्री, ये उन्होंने फुल फॉर्म बताया है DAVV का। और वहीं जीतू पटवारी ने मूल मंत्र भी दिए हैं छात्र छात्राओं को सफलता के लिए।
बिल्कुल युवराज, जहां तक हमें जानकारी मिली है, जीतू पटवारी जी ने जो कि उच्च शिक्षा मंत्री हैं, उन्होंने छात्रों की खुशी के लिए कोई बड़ी घोषणा भी की है छात्रों के अमंग।
जी हाँ दीक्षा, ये काफ़ी खुशी की बात है कि जीतू पटवारी जो कि उच्च शिक्षा मंत्री बनाए गए हैं, कुछ ही समय बाद उन्होंने एक बड़ी घोषणा करी। उन्होंने कहा है कि DAVV में अंतरा-, अंतर्राष्ट्रीय पीठ बनाया जाएगा जिसके चलते काफ़ी विद्यार्थी लाभान्वित होंगे। और ये जो घोषणा करी है उसके बाद से ही कहीं ना कहीं राजनीतिक गलियारों में भी चर्चा का विषय बन गया है, क्योंकि ये जो घोषणा है इससे कई हज़ारों में छात्र छात्राएं ला-, लाभान्वित होंगे। वहीं DAVV में अपने उद्बोधन में उच्च शिक्षा मंत्री जीतू पटवारी ने ऐसे कई सफलता के मल-, मूल मंत्र दिए जिसके चलते विद्यार्थी को सुनने में काफ़ी अच्छा लगा।
बिल्कुल, मैं आपकी सभी बातों से सहमत हूँ और ये जो जानकारी आपने दी है हमारे छात्र छात्राओं के लिए भी कहीं ना कहीं बहुत ही लाभप्रद साबित होगी। जिस तरह से हम देख सकते थे पहले ही DAVV यूनिवर्सिटी को जो है ए ग्रेड मिल चुकी थी नैक द्वारा, पर ये छोटे-छोटे जो हैं कोशिश प्रयास अगर DAVV करती रहेगी तो निश्चित तौर पर उसे ए प्लस लेने से बिल्कुल पीछे नहीं रहेगी। और जहां तक रहा आपने बताया कि डॉक्टर डीपी सिंह ने फॉरेन एक्सचेंज प्रोग्राम की विदेश के छात्राओं के लिए द्वार खुल गए हैं अब जो DAVV के फॉरेन एक्सचेंज प्रोग्राम, मुझे लगता है आने वाली युवा पीढ़ी के लिए एक बहुत ही प्रेरणा स्रोत साबित होगा, क्योंकि युवा पीढ़ी आजकल जो है बेसिकली प्रॉब्लम फेस कर रही है फॉरेन एक्सचेंज, उन्हें इतना ज्ञान नहीं है उस चीज़ के बारे में, इतनी अवेयरनेस नहीं है। अगर DAVV ये इनिशिएटिव लेती है तो मैं ये बिल्कुल दावे के साथ कह सकती हूँ कि शिक्षा का स्तर जो है मध्य प्रदेश में वो कहीं स्तर ऊंचा चला जाएगा। ताज़ा तरीन खबरों के लिए जुड़े रहिए MP News के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।